चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर भी क्लिक करें ताकि आपको नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। जय संतोषी मां। दोस्तों, आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं आज आपकी राशियां क्या कहती हैं और आपका दिन कैसा रहेगा। आज के पंचांग से शुरुआत करते हैं। आज 6 अक्टूबर 2024 दिन रविवार है। यह आश्विन मास के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि है जो दोपहर एक बजकर तीस मिनट तक रहेगी। विशाखा नामक नक्षत्र रात के नौ बजकर चौदह मिनट तक रहेगा। इसके बाद अनुराधा नक्षत्र का आरंभ होगा। आज का राहुकाल यानी दिन का सबसे अशुभ समय शाम चार बजकर बाईस मिनट से लेकर पांच बजकर आठ मिनट तक रहेगा। वहीं आज का अभिजीत मुहूर्त यानी दिन का सबसे शुभ समय सुबह ग्यारह बजकर इक्यावन मिनट से बारह बजकर अड़तीस मिनट तक रहेगा। आज चंद्रमा वृश्चिक राशि में प्रविष्ट होगा और सूर्य कन्या राशि में रहेगा। आप सभी को नवरात्रि के चौथे दिन की ढेर सारी शुभकामनाएं। मां कुष्मांडा की कृपा आप सभी पर बनी रहे। 6 अक्टूबर 2024 दिन रविवार आपके लिए सही समय है जब आपको अपनी व्यस्त दिनचर्या से थोड़ा समय निकालकर अपने आसपास की परिस्थितियों और अपनी स्थिति को ध्यान से समझना चाहिए। आप अपने विभिन्न कर्तव्यों को पूरा करने के लिए लगातार भाग दौड़ करते रहे हैं और अब आपने अपनी पूरी क्षमता से इन्हें निभा लिया है। यह आराम से बैठकर अपने प्रयासों और मेहनत का आनंद लेने का समय है। अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें और किसी ऐसे मुद्दे पर ध्यान दें जिसे आप नजरअंदाज कर रहे हैं। उनका विशेष ध्यान रखें और बुरे तथा बेवकूफी भरे संबंधों से बचने का प्रयास करें। यह आपको तंदुरुस्ती प्रदान करेगा। आप आध्यात्मिक मामलों पर ध्यान केंद्रित कर सकते हैं। बचपन की कोई घटना अचानक आपके दिमाग में ताजा हो सकती है। जिस कला और तकनीक को आप सीखना चाहते हैं उसे अपना लक्ष्य बनाना आपको पूर्णता का अनुभव कराएगा। सफलता आपके कदम चूमेगी, लेकिन इसे अपने ऊपर हावी न होने दें। सफलता या असफलता इस बात पर निर्भर नहीं करती कि आपके पास क्या है, यह केवल इस पर निर्भर करती है कि आप क्या सोचते हैं। जो लोग सामाजिक क्षेत्रों में कार्यरत हैं उनके लिए यह विशेष रूप से महत्वपूर्ण है। उनके कार्यों में उन्हें एक नई पहचान मिलेगी। आपकी सेहत में कुछ उतार चढ़ाव भी देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि आपकी लापरवाही के कारण कुछ समस्याएं बढ़ सकती हैं। धन और धान्य में वृद्धि होगी, लेकिन खर्चों को लेकर आपको सिरदर्द बना रहेगा। अपने पारिवारिक जिम्मेदारियों में डील न दें, वरना परिवार के सदस्य आपसे नाराज हो सकते हैं।
प्रेम जीवन जी रहे लोगों को अपने साथी से अच्छी समझ बनेगी, जो उनके हर काम में पूरा साथ देंगे। आपको समय समय पर लाभ होता रहेगा। आपको शुभ समाचार भी मिलेगा, जिससे धर्म और कर्म के कार्यों में आपका मन लगेगा और ईश्वर के प्रति आपका विश्वास बढ़ेगा। व्यापार और कारोबार में जिन अधूरे कार्यों की वजह से आप परेशान हैं, वे भी आज मां दुर्गा की कृपा से पूरे हो जाएंगे। परिवार के सदस्यों का पूरा सहयोग मिलेगा और आप किसी संपत्ति या प्रॉपर्टी की खरीदारी भी कर सकते हैं। समाज में आपका सम्मान बढ़ेगा और किसी पुराने निवेश से अच्छा रिटर्न मिलने की संभावना है। शाम का समय किसी धार्मिक स्थल पर व्यतीत करेंगे, जिससे आपका मन भी अच्छा रहेगा। आज आपको अत्यधिक व्यस्तता के बोझ से राहत मिलेगी। आप अपने मन के अनुसार गतिविधियों पर ध्यान दे पाएंगे। संतान की किसी उपलब्धि से मन में प्रसन्नता बनी रहेगी और उनका मनोबल बढ़ाने में आपका विशेष योगदान रहेगा। मानसिक शांति के कारण समस्याओं का समाधान करना आपके लिए संभव हो सकता है। जिन बातों के दबाव में आप खुद के लिए तनाव बढ़ा रहे हैं, उनके प्रति आपका विश्वास बदल जाएगा। सीमित विचारों से बाहर निकलने की कोशिश करेंगे, जिससे आप सही दिशा में प्रयास कर सकें। नए काम की शुरुआत आपकी अपेक्षाओं के अनुसार होगी। रिश्तों से जुड़ी नकारात्मकता को दूर करें और सेहत पर जो बातें नकारात्मक प्रभाव डालती हैं, उनसे बचें। ऐसी बातों से दूर रहें और सावधान रहें। मित्रों से संबंधित कोई जिम्मेदारी आप पर आ सकती है, जिसे निभाने में आपको कठिनाई महसूस होगी। अत्यधिक भावुकता और उदारता पर संयम रखें, क्योंकि कोई आपकी इन कमजोरियों का फायदा उठाने की कोशिश करेगा। अब बात करते हैं लव लाइफ की। घर में शांतिपूर्ण और सुकून भरा वातावरण रहेगा। संतान प्राप्ति के इच्छुक लोगों को कोई खुशखबरी भी मिल सकती है। आप अपनी लव लाइफ को बिना किसी कारण उलझा रहे हैं, जिसका कारण यह है कि आप सामने की वास्तविकता को देखने और स्वीकार करने से बच रहे हैं। आपको खुले दिमाग से स्थिति का स्पष्ट मूल्यांकन करने और उसी के अनुसार सही मार्ग चुनने की आवश्यकता है। यह देखना जरूरी है कि कौन सा रास्ता आपको अच्छे परिणाम देगा और फिलहाल आप अपने अहम के चलते किस दिशा में जा रहे हैं। अभी आप अपने प्रेम संबंधों में अधिक भावुकता और रोमांस का अनुभव करेंगे। अपनी दिनचर्या में बदलाव लाकर और अपने साथी की पसंद का ध्यान रखकर आप वह सब प्राप्त कर सकते हैं जो आप चाहते हैं। इस समय कुछ दुख, अपमान या कोई रोग आपके लिए चिंता का विषय बन सकता है। आप रोमांस में माहिर हैं, चाहे वह कुछ नया सीखने की इच्छा हो या प्यार में डूबने की बात। हर जगह आपको सफलता मिलेगी। बस अपने दोस्त की बातों को सुनें और उन्हें समझें। आप दोनों इस गुलाबी और प्रेमपूर्ण माहौल में एक खास रिश्ते की शुरुआत करने वाले हैं, जो आपके जीवन को खुशी से भर देगा। अब बात करते हैं करियर की।
आज आप अपने आत्मविश्वास में कमी महसूस कर सकते हैं। कार्यस्थल पर आने वाली मुश्किलों से असहाय महसूस न करें, बल्कि सभी साहस जुटाकर हर कार्य को पूरा करें। आपके सितारे यह संकेत दे रहे हैं कि जल्दी ही आपको धन लाभ हो सकता है या पदोन्नति भी मिल सकती है। यह महीना आपके लिए जुनून, ऊर्जा और नए उत्साह का संचार करने वाला है, जिससे आपकी खुशी की कोई सीमा नहीं रहेगी। पूर्णता की भावना आपको किसी भी सिद्धांत या तकनीक में विशेषज्ञ बना देती है। सफलता हर जगह आपका पीछा करेगी। अहंकार से बचें और अपने दृष्टिकोण को स्पष्ट रखें। यह आपके लिए एक महान दिन है। आप अपने विचारों और अवधारणाओं को प्रस्तुत करने के लिए इस अवसर का बेसब्री से इंतजार कर रही थी। आपकी मासूमियत और ईमानदारी कभी-कभी व्यंग्य और आक्रामकता के रूप में लोगों को लग सकती है, क्योंकि लोग आपसे ज्यादा फुर्सत में नहीं हैं। इसलिए सावधान रहें, क्योंकि परिस्थितियां उस अनुपात में आपका साथ न दें। व्यवसाय में महत्वपूर्ण फैसले लेने के लिए यह समय अनुकूल नहीं है, इसलिए वर्तमान स्थिति को देखते हुए आगे बढ़ें, उसी में अपनी ऊर्जा लगाएं। टूर एंड ट्रेवल्स, मीडिया आदि जैसे क्षेत्रों में आपको सफलता मिलेगी। नौकरी में स्थिति यथावत रहेगी और कार्यभार भी बना रहेगा। अब बात करते हैं सेहत की। यदि आप पिछले कुछ समय से अपने वजन को लेकर परेशान हैं तो आज आपको कुछ सकारात्मक परिणाम देखने को मिल सकते हैं। संतुलित भोजन और व्यायाम का एक स्वास्थ्यकर कार्यक्रम शुरू करने के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है। अगर आप इस कार्यक्रम में अपने आसपास से किसी की मदद और सलाह ले सकें तो आपकी सफलता की संभावनाएं काफी बढ़ जाएंगी। आप आज ऊर्जा और आशा से भरे महसूस करेंगे। आज आपके व्यक्तिगत वित्त से जुड़े फैसलों पर ध्यान देना शुभ रहेगा, खासकर यदि आप बचत या निवेश करने की योजना बना रहे हैं। आपकी राशि के अनुसार निवेश करने का यह सही समय है और बीमा से संबंधित निर्णय लेने में भी आज का दिन आपके लिए लाभकारी साबित हो सकता है। यदि आप रियल एस्टेट में कदम रखना चाहते हैं तो यह समय आपकी राशि के अनुसार सकारात्मक परिणाम देने वाला हो सकता है। आज क्रिप्टोकरेंसी से जुड़े फैसलों में सावधानी बरतें, क्योंकि आपकी राशि संकेत कर रही है कि सतर्क रहना आपके लिए बेहतर रहेगा। आपके स्वास्थ्य और कल्याण पर ध्यान केंद्रित करने के लिए आज का दिन बहुत शुभ है। यदि आप कोई नया ऑनलाइन कोर्स या कौशल सीखने का विचार कर रहे हैं तो यह समय आपके लिए अनुकूल है। डिजिटल मार्केटिंग से संबंधित चीजों में रुचि लेने से आपको करियर में लाभ हो सकता है और आज का दिन ऑनलाइन पैसे कमाने के नए अवसर खोजने के लिए भी बहुत अच्छा है। अपनी लाइफस्टाइल में सकारात्मक बदलाव लाने का यह सही समय है, क्योंकि आपकी राशि इसके लिए पूरी तरह से अनुकूल है।
नई तकनीक सीखने या उसका उपयोग करने से आपके काम में निखार आएगा। यदि आप यात्रा व्लॉगिंग से संबंधित कोई योजना बना रहे हैं तो आज का दिन इस दिशा में कदम बढ़ाने के लिए सही है। सौंदर्य और फैशन में बदलाव आज आपके व्यक्तित्व को निखार सकता है और आपके पालन पोषण से जुड़े निर्णय आज आपको सही दिशा में ले जा सकते हैं। यदि आप सस्टेनेबल लिविंग अपनाना चाहते हैं तो आपकी राशि के अनुसार आज का दिन इसके लिए उपयुक्त है। स्वयं सुधार के लिए उठाए गए कदम आज आपको सकारात्मक दिशा में ले जाएंगे। अपने भोजन और पोषण पर ध्यान देने से आपके स्वास्थ्य में और सुधार हो सकता है और फिटनेस से जुड़े निर्णय आज अच्छे परिणाम दे सकते हैं। पालतू जानवरों की देखभाल का जिम्मा उठाने का यह समय शुभ है और यदि आप अपने घर की मरम्मत या सुधार का काम कर रहे हैं तो आपकी राशि के अनुसार आज का दिन इस काम के लिए बिल्कुल सही है। आज का उपाय है कि सुबह जल्दी उठकर स्नान करने के बाद तांबे के लोटे में जल लेकर सूर्य को अर्घ्य दें। इसमें लाल फूल और रोली मिलाकर सूर्यदेव को जल अर्पित करें। इससे आपकी किस्मत चमकेगी और आत्मविश्वास में वृद्धि होगी। जीवन में हमें हमेशा सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ना चाहिए। आपका दिन शुभ हो।